KHEL KHEL MEIN ये क्विक REVIEW है, इसमें हम ज़्यादा कुछ नहीं, बस क्विक जो है इस फिल्म का जो सारांश है उसके बारे में बात करेंगे। देखो भाई, अगर हम AkshayKumar के बाकी के जो ओल्ड कॉमेडी जो लीगेसी है जो उसकी, he is best actor comedy में, वो कॉमिक टाइमिंग उसकी बेहतरीन होती है। अगर हम उससे कंपैरिजन ना करें ना भाई, तो ये फिल्म आपको पसंद आएगी। वरना अगर आप सिर्फ वो कंपैरिजन करने जाओगे तो AkshayKumar ने कॉमेडी फिल्में इतनी तगड़ी तगड़ी दी है ना, उसके सामने ये फिल्म सच बोल रहा हूँ कुछ भी नहीं है। बट अगर आप कंपेयर करने जाओगे तो बोल रहा हूँ। बाकी, बाकी अगर आप स्टोरी वाइज देखने जाओगे, बाकी फिल्म बहुत सिंपल है। दिमाग लगाओ मत, घर पे रखो दिमाग, एंजॉयमेंट के लिए जाओ film, you will love it for sure, but ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस ना करना फिल्म से। रही बात आदित्य सील, वो इस फिल्म में क्यों इन लोगों ने लिया, कम बजट सस्ते बजट के लिए या पता नहीं वो चीज़। Ammy Virk good, Taapsee good, vaanikapoor was good too, no doubt. Fardeen outstanding comeback बोल सकते हो। AkshayKumar का ही कैरेक्टर आप ज़्यादा से ज़्यादा देखना चाहोगे, एक ऐसा वो कैरेक्टर है, थोड़ा ठरकी भी है बाय the way, but मज़ा आ जाता है उसको देख के। वही एक सेवियर है इस फिल्म का, ये मेरा पर्सनली कहना है। बट स्टोरी वाइज कुछ जो लॉजिक लगाने वाले बेवजह के फैंस हैं उनको मैं यही कहूँगा, जो बेवजह के क्रिटिसाइज़ करने जा रहे हैं, मैं देख रहा हूँ ये चीज़ कि भाई आप थोड़ा तो लॉजिक लगाओ कि एक जब कॉमेडी फिल्म है तो आपको वहाँ पे क्या चाहिए। और, और हाँ, इसका एक ड्रॉबैक ज़रूर है कि ये फिल्म जो इतनी बार भले ही, अ, बनी है रीमेक, उसके पीछे रीज़न है भाई, ये ऐसी स्टोरी है ना जो फॉरेन में इसके रीमेक्स बने, और वो क्यों बने, क्योंकि ये जो एक टच है ना वो थोड़ा सा फॉरेन टाइप की फिल्मों के लिए ही सूटेबल है। अब यहाँ पे भारतीय लोग कैसे इस फिल्म को, अ, एक्सेप्ट करेंगे वो मुझे डाउट है, बट ऐसा कुछ भी नहीं है कि इसमें आप बेवजह का ही फिजूल का लॉजिक लगाओ। कॉमेडी फिल्म में आप स्टोरी से ज़्यादा अगर आप हा-, अब हंस, हंस पाए आप तो भाई पैसा वसूल है ना। वही है कि, कि अक्षय सर की जो ओल्ड फिल्मों से अगर कंपेयर करने जाओगे आपको ठीक लगेगी, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी तो बिल्कुल भी नहीं लगेगी। बट अगर आप, क्योंकि अक्षय ने अपना जो स्टैंडर्ड सेट किया है ना कॉमेडी में, वो बहुत आगे किया है, तो उस लेवल में आप कंपैरिजन करने जाओगे तो आपको, आप सच में डिसअपॉइंट हो जाओगे। पाँच में से साढ़े तीन रेटिंग्स दूंगा मैं, बस कंपेयर मत करना, you will love it.